Hello everyone, welcome to minis cook. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ breakfast की बहुत ही इजी रेसिपी। सूजी से बने इस नाश्ते को हम बहुत ही यूनिक तरीके से बनाएँगे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। आइए अब हम जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें मैं ऐड करूँगी वन कप सूजी। यहाँ पर सूजी आप जो मोटा या तो फिर बारीक आता है कोई भी टाइप का ले सकते हो। अब हम सूजी को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। इस तरह से पहले सूजी को रोस्ट करने से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ पर सूजी को हमें लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। थोड़ी ही देर में आप देखोगे कि सूजी का कलर है वो हल्का सा चेंज होने लगा है। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और उसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है, उसमें हमने जो सूजी को रोस्ट करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही में हम उसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप जितना गेहूं का आटा। यहाँ पर मैंने गेहूं का करकरा आटा आता है वो लिया है, जिसे हम लड्डू बनाते हैं। फिर हम उसमें वन हाफ कप जितना दही ऐड करेंगे। यहाँ पर दही हमारा रूम टेम्परेचर वाला होना चाहिए और ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। अब नाश्ते को तीखा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक green chilli जो तीखी वाली आती है वो मैंने ली है। आधा इंच अदरक का टुकड़ा हम इसमें ऐड करेंगे और यहाँ पर एक मीडियम साइज की ऑनियन इसे मैंने चॉप करके लिया है वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी और स्वाद अनुसार हम उसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। अब हम उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप जितना पानी लिया है वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। ढक्कन को हम बंद कर देंगे और इसकी एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी पेस्ट है वो अच्छे से ग्राइंड होकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे एक मिक्सिंग बाउल में ऐड कर देंगे और फिर हम उसमें ऐड करेंगे फ्रेश कटे हुए धनिया के पत्ते। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पर बैटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा है, इसलिए हम उसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और अच्छे से बैटर बना लेंगे। पानी ऐड करते वक्त हमें इस बात का खास ध्यान रखना है कि बैटर हमारा ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, मीडियम कंसिस्टेंसी वाला बैटर हमें चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब हमारा बैटर बनकर अच्छे से रेडी हो चुका है।
अब नाश्ते को थोड़ा सा फ्लफी बनाने के लिए मैं उसमें ऐड करूँगी वन फोर टीस्पून जितना baking soda. baking soda की जगह आप इनो का भी यूज़ कर सकते हो। सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि नाश्ते के लिए अब हमारा बैटर बनकर अच्छे से रेडी हो चुका है। यहाँ पर नाश्ते को अच्छा शेप देने के लिए मैंने यहाँ पर एक तड़का पैन लिया है, उसमें मैं थोड़ा सा घी ऐड करूँगी। यहाँ पर आप घी की जगह तेल का भी यूज़ कर सकते हो। अब हमने जो बैटर बना के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपके पास तड़का पैन नहीं है तो उस जगह आप कोई भी नॉन स्टिक पैन में बहुत ही आसानी से इस नाश्ते को बना सकते हो। यहाँ पर हमें इस बात का खास ध्यान रखना है कि जब हम नाश्ता बना रहे हो तब हमें गैस की फ्लेम को लो ही रखना है ताकि हमारा नाश्ता है वो बहुत ही अच्छी तरीके से अंदर तक अच्छे से पककर रेडी हो। एक से दो मिनट के लिए हम उसे अच्छे से पकने देंगे। थोड़ी ही देर में आप देखोगे कि इसकी जो कॉर्नर की सरफेस है वो हल्की सी ड्राई होने लगी है। इस स्टेज पर हम उसमें थोड़ा सा घी और स्प्रेड कर देंगे ताकि जब हम उसे फ्लिप करें तो नीचे की ओर चिपके नहीं। और फिर हम उसकी साइड को चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि नीचे की ओर से बहुत ही अच्छी तरीके से इस पर डिज़ाइन आ चुकी है। सूजी से बना ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। अब दूसरी साइड भी हम उसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे और फिर हम उसकी साइड को चेंज कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि दूसरी ओर भी बहुत ही अच्छे से ये पककर रेडी हो चुका है। अब हम उसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो है ना, बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी नाश्ता बनाने की। इस नाश्ते को आप टोमेटो सॉस के साथ या तो फिर ग्रीन चटनी के साथ ले सकते हो। यहाँ पर मैं आपको एक पार्ट इसका कट कर कर दिखाती हूँ कि हमारा जो नाश्ता है वो अंदर से कितना सॉफ्ट बना है। तो आप भी ये रेसिपी एक बार ज़रूर से ट्राई करना, आपको और घर में बाकी सबको ये बहुत पसंद आएगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नए रेसिपी के साथ और तब तक के लिए बाय बाय।